सब्सक्राइब क्लास 11 चैप्टर फर्स सेट से आज हम लोग स्टार्ट करेंगों अब्जक्टिव को से ठीक है सारे वैसे तो होई चुका अपना पहला कोशन देखते हैं इसका एक सैट है इसके अंदर एक एलिमेंट फाइव है तो यह बताओ यह कैसा सैट होगा एक क्या होगे अच्छा इसी वहाने आपको पता एंपटी सेट क्या होता है जिसके अंदर एक भी एलिमेंट ना हो जाए सब्सक्राइब कोई सैट है यह हमारे क्या होगे एंपटी सेट होगा या तो ऐसा लिखो या फिर ओल्लिया फाइलिक दो यह एक ही बात है एक सैट ए है जोग आपको पता है तो वह तो आपको पता है है ना वो तो उसको तो आप लखी सकते हो तो वो किसमें आएंगे हमारे इतने ही आएंगे तो वह हमारा क्या होता है अगे बात है जो डॉट डॉट कहां तक जा रहे है पता नहीं हमको तो इसके अंदर कितने elements होंगे infinite क्या चमका चलिए एक set A है इसमें कहा रहे है set के अंदर के set of letters of alloy तो लेको हमने पढ़ा है कि अगर एक set है मालो ये one one two two three और एक बच्चे ने ऐसे लिख दिया यार ये एक ही बात है किसी भी elements या object या से एक और नाम होता है constituent जितनी वार उसका repetition होता है उसको एक वार ही लिखते हैं क्या चमका तो ऐसे ही set A हमारा क्या होगा ए एल ओ वाई ठीक है सर एधी set B क्या होगा तो देखो एल दो बार आ रहा है तो एल और ओ और ए और वाई जो elements इसके अंदर है वोई elements इसके अंदर है तो क्या होगा यह मत देखो किसा इधर तो ओ यहां पर है आपका ओ यहां इधर एल पहले इसमें और मैटर नहीं करता है कहीं पर भी लिख दो कहीं पर भी ठीक है किसी का अंसर रबंटू-3 किसी का है अलग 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 तो वह एक ही माने जाएगा ठीक है सर तो इसमें देखते जरा क्या है यह मज़ेदार कोस्ट है अब इदर जो दो कोस्टन में लेकर लेकर मैं पहले इसको बताने जा रहूंगा आप लोगों को मैं प्यारा कोशन है इस कोस्टन को समझो तो आपको अब्जेक्टिव कोश्टन कैसे सॉल्व होते हैं इसका प्रॉसेड बताऊंगो मैं देखें कि एक सेट ए हैं कंटेंस M एलिमेंट कितने अंदर इसके सेटने उसके इनदर detrimental to businesslla कितने से एक एक सेट भी है उसके अंदर औरपावन Emir तरेमेंट किसी का भी मिन कालने का forno क्या होता है को की पावर एनोटां सही बात है कि इतने प्र एपक्णा the elements में तो सब Państwo ऊप सैट एग घ्या वर तो कि पावधन में क्या तो सभ्सेट ऑब voluntary एक आवशामपल अगर यह कोशन दिया गयyer एक सैट एसके अंदर 123 एलिमेंट है इसके सैट किने साब सेट आर्म भूलाइग तूज हायर थेальный में जितने ऐलिमेंट इन्वे ट्रस Live न REAL मेरे भाई तो आपके पास फर्स चैटर का बेसिक नॉलिज होनी चाहिए तभी अब्जेक्टिव हो पाएंगे आप यह मत सोचो कि डायरेक्ट सीधे फर्स चैप्टर के अब्जेक्टिव करोगे कत्ती समझ नहीं आएगा आपको ठीक है तो चली इस पर आजाते हैं सब सेट आप सेट एक इतना होगा टूपी पावबर एंट सबसेट ऑफ सेट भी क्या होगा टूपी पावर एंड के लिए रहना इज़ा थोड़ा से अजिड़ा चलो अब को संब गया रहा है अब को संको दुबारा पढ़ते हैं दना नंबर और औफ सबसेट आफ द फर्स चैट दोगी पावर एंज एक्वल टू मिला इसका बराबर one one two one one two more का मदलब ब्लस सेकेंड चैकnd क्या है टूगी पावर के लिए टो वन फिर्स सेट में जितने भी सब सेट है और दूसरे सेट यह जितने भी सब सेट एंड इससे एक सो बारे अधिक है तो क्या मैं इसको ऐसे न सब्सक्राइब करते हैं अगर यह 11 क्रास में आया होता और यह अब्जेक्टिव में नहीं आता तब क्या करते आप एम और एन की प्रॉपर वैल्यू निकालते अब मेरे भाई आपको ऐसा कोई लॉजिक नहीं करना है के वाल आप बहुत ऑन साणसर से देखो यह A'm की वेलियर yeah and key वैलियक अभूके देखों सल टूइइप आप छॉण भी A पर मांड उसला और टूइक आथएयस और मामस कि ऑक्वार नहीं आ रहा है यस जर्लोर एन की M तीजगे रिका को 72 828- एंड की जगह फोर टू की पार फोर में सोला एक सो बारे आ गया सीधे यह आंसर हो गया आगे बढ़ो आप को तो अब इसे करने बैठो के इट विल टेक लॉट ऑफ टाइम तो हमको पता है कि यह जो कोश्चन है ऑब्जेक्टिव की आंसर इनी में से कोई एक ना एक होगा यह एम और एंड की वैलिए सिंपल सा रख के देख लिए जाते है जो कंडिसे सैटिस्फाइब कर जाए वही आइंड की जगह रको से बन टूगी पावर एम टूगी पावर सेबन कितना होता बन हंडिए ट्व इंड की जगह फोर तो टूगी पावर फोर कितना वह 16 128 वैश्ची मैने सुख कितना 112 बिलकुल आ रहा तो यह मारा सही हो जाएगा क्या चुम का बास समझा रहे ही ना अग अगर यह अब्जेक्टिम नहीं होता तो यापको सॉल्फ करना पड़ता क्या है इस सब काम भी आइंगे इनको यार चलो के लिए तो आई नवा समझने अब आपको दिल पे लेके सॉल्फ नहीं करना यार इसका अंसर नहीं भी या बोची हैबिट थोड़ा चेंज करो आपके की पास ऑप्स ऑप्सन है इससे पुट दा वैलू गैट दांस लेकिन नॉलेज के लिए फिर भी बता दू कि सी कैसे निकालें नॉलेज के लिए बता रहा हूं बस काम तो आपका हो गया कि सर एम और एन की वैलू अगर यह उप्सन में नहीं होते फिर हम कैसे करते तो देख हो मैं कैसे इसको सॉल्ब करूंगा टू की पावर एम माइनस टू की पावर एन इककोस एकसो बारा अब बात जान लो अनॉन वैलू कितनी है दो एक्क्वेशन कितनी है तो कभी भी आंसर आप निकाल नहीं सकते लेकिन फिर भी हम निकालेंगे जब गभी एक्क्वेशन एक होती है अनॉन वैलू दो होती है तो हम लोग हमेंसे कंपेर करते हैं बहुत से बचे समझ नहीं रहे होंगे कि सरी क्या अनॉन वैलू कहना का मतलब मेरा यह है कि एक्स प्लस वाइकोसी टू किसी ने दे दिया और कहा कि एक्स और वाई की वैलू निकालो तो इंपॉसिबल अ यह बढ hack ने पार न फैर भी gucken में ले लिया तो यह वच्छचे का ठोगी पावर एंपॉन टूकी पावर और Truc न माइनस बन कॉमकल लेने का मलतल्ब क्या होता दिवड़ गर दे न यह सार नो तो टूकी पावर एन और यह ऊपर जाएगा सेंबेसे पावर माइनस होगी एक सबार क्या एसे लिख सकते हैं यह उता हो तो इसको पर एंटु सेबन तो इसको साथ तो टू की पर एम मैनस और एकोस तो यह मैनस तो यह गा पिलस का तो यह कितना जागा एट एट को लेखेंगे टूगी पावर फिरी तो एम माइनस एंड किसके को लोगया ठीक को लोगया एन की वैलुक इतनी अडियर फोर तो एम कितना गया सेबन अगर यह अब्जेक्टिव नहीं होता तो आप इस तरीके से भीया क्लास में करके आते लेकिन अब नहीं हमें अतना लॉजिक लगाना अब सीधे ऑप्सन में देखो पुट करो आगे बढ़ो क्या चमगा यह आपको अपनी हैविट में लाना पड़ेगा चेंज तो चलो यह अब इसको देखते हैं बड़ा प्यारा गोशन है एक्स की वैलू यह है वाई की वैलू यह है और एंड जो यहां पे न वो नेचुरल लंबर है यह वी हमारे नेचुरल लंबर है क्या चमका कह रहें कि भीया बता फिर क्या होगा यहां पर यह एक्कवल होंगे दो सबसेट होगा यह बराबर नहीं होंगे या फ्री फाई आगान के बीचे कॉमन देखते हैं अब यह क्या करना जल्दी से कुछ वैल्यू पुट करके देखते हैं एक बार रखो यार एंड बोले तो नेचुरल लंबर नेचुरल लंबर कहां से स्टार्ट होता है तो रखो श् これ है एंड की जगे 1 तो 8 की पार मतलब 8 एंड की जगें मन किजर तो चलो देखो और देखेंगे गर्ण चलो एक बार रGS की जग है तो इन्पार सोनियर रहें है और चाहिए दोनों में रखो एन की जगह टू तो फॉर्टी नाइन टू टू माइनस पॉर्टी ना फिर भी फॉर्टी ना आया अब आप सोच रहे होंगे तो अभी तो अभी तो एक्वाली चल ले ना देखो चराब एक्कॉल आप्शन में भी है अब देखो मजा आवाएगा यह इसलिए मैंने आप एक ट्री तो एट की पावर थी मैंने समयनस सबस्क्राइब सेवन सब्सक्राइब 2512 माइनस का 22 गया तो चारना घंक बचा ठीक है अब भाइक जगे रखो बिया थरी तो 49 इंटू 3-49 यह तो आन तो कितना बचा हिये नाइन्टी येट क्या और नो तो भाईया क्या बरावर आ रहे हैं और सो तो भी दोना बरावर आ तो भी ऑन बरावर आ रहूँ तो ये चार सौ नभ रह आया और हमारा How । तो ए सकता यह भी नहीं हो सकता पुछ एक बीदम और ऑन्न cows are अरप दो आप बात भॉटाइं यहां पे आप एंद की जगेर कुछ भी रखो क्या यह 49 टेवल नहीं हम दूब और ऑप और फिर फोर्टीनाइं के ही आंसर आ रहे हैं पॉन डा है लेकिंडे इसमें हमारे आंसर जादे आएंगे ठी पॉर्टी नाइन एंटइएट फिर उस पॉर्टीनाइन कां टेवल तो कहीं लिए गा मतलब X के सारे element Y में होंगे तो this is the answer के लियर है क्यों अभी दोगो यह कॉमेंस वाली बात है सेट एक्स में क्या रहा जीरो 49 490 डॉट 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 रहा बाइन क्या रहा फॉर्टी नाइन फिर नाइन टी एट डॉट डॉट जीरो भी मला यह 49 का टेवल है यह सुर इसमें नमबर जा दे हैं इसमें कमें लेकर है तो 49 गई तो यह सारे इसके अंदर होंगे लिए इसके सारे element इसमें थोड़ी ना है यहां 90 कैस्में नाइन इसके सारे होंगे आप करके देख लो तो दो तीन एक्जामपल लेकर के मुद देख लेते और दिमाग में अगर कॉर्शन आ रहा हो कि सर क्या पता हमने दस नंबर पूट करें और दस तक बराबर आ रहा है तो ऐसा बिलकुल नहीं मिलेगा बिलकुल चिंता ना कला दो तीन वैल्ली मे नहीं पता लग जाएगा आपको क्या चमका ठीक है ऐसे अप्जेक्टिव कोशन दीर दीर अभी बिल्डप होगा चलो देखते और यह किच यह प्याइब है 한ipp यह तो लगए यह लेकिन है कुछ है पताएं कि से करें है कर लिए क्यद्धिट्ण सेट्स एक्योटन यह एक वैलेंट इक्वालेंट इन तरो लिए एकागरपान बोते हैं जिसके कार्डिनल नंबर बराबर होते हैं एक सेट है उसमें चार एलमेंट है मान लो यार ईह सैट एह है इसके दार перем तू आ भी सार है एकसेट भी है इसकी किनदा फंटेस्टरी फोर यह एक्वालेटल गये उकवाल नहीं है यह इसमें भी एली मेंठ चार है और इसमें भी एलीमेंट्ट चार है जिस इन सीम एलीमेंट्स होते है और नम्बरी सिप्न इसमें इसमें भी चार element cardinal number और और इसमें भी चार है तो एक वेलेंट हो ते अब देखते हैं क्यारे कौन से होंगे चलो देखते हैं तो आचाया कैरे सेट ए और सी वरण हो दिसमें हैं और स्पास्टली है चलिये जद ए और बी तो हम अकनी अथ में और समय अधिक्व पर इससे लिए और संट कर और और ऑट करनों व anc तीक है लिए टो इनी को है नहीं घालत करते बाइट लोगे यह थी तो la गया है तो इस पे बुद्धी मत लगाना सीरे आगे बढ़ो ठीक है क्योंकि अगर ये पहला ही सही होता फिर इन तीन को देखने की रुकार्मेंट नहीं होती ना क्योंकि इन चारों मैंसे एक ही आंसर होगा दो दो आंसर तो होगे नहीं हां अगर ननौ दीज है तो उसको एक कि यह पूस्ता एक सेट एय है उसमें 15 elements है तो बता उसके पावर सेट में कितने नंबर सेओंगे तो टुऩी पार 15 अगर पो ऐसे पूस्ता कि पावर सेक्राइट के साँर एक स्टी कि यह का रहा यह वड़ा प्यारा कोश्वन है यह कहने एकस एंडिकेट इप होगा है जो पी है को इनकेट कर रहा है किसको पावर सेट रूप अब इसका में जगे देखें यह भी यह दिया गया है है मतलब क्या हुगा जो यह सेट है ना इसके सारे पावर सैट लगो में SOW सबसेट लगो तो 5 इस ड़ ता सब सैट औफ और ऑल सैट फृर एक करली कोई का का December कोई वेचा सोच रहा होगा कि सर क्या इसको 75 आप आगे पीछे आव fina प्रवाना एक ही जाएगा अब देखो यह इसका जो मीनिंग है वो यह हो गया कि लिए रहा है मतलब सैट एक जितने इसके इस सैट के जितने भी सब सैटे सारे लिख दो यह बताता है पावर सैट अब चेक करो क्या वन कॉमा क्या यह दो बड़ा अच्छा कोश्चन है कह रहे दिपकर विख यह उलॉओं कर रहा है नहीं यह आप सही हो जाता अगर और ऐसे लिखा हो था अभ चुछ होगता है डिलांग्स का मीनिक क्या होता है अधर वह पूरा देखो में यह इसमें अमको दरने करली बैस और चेक करो क्या यह हाजी बिल्कुल है मतलब बिलॉंग्स टू के इधर जो भी लिखा है जो भी अगर सेम वैसा लिखा हुए वहाँ पर तो ठीक है अब आप कहेंगे जर वन यहां था तो और यहां भी है नहीं यह करली ब्रैसिस के साथ बन है पूरा ठीक है पावर सैट के इसके दर जितने भी एलिमेंट्स अंदर लिखे होते हैं तो से बेसिक पढ़ो यार कोंदो आप यह चीज इए कंफिज मलब होंगे चलिए यह देखते है एक्स इस पॉजितिव इंटीजर एंड डिवाइज़ ऑफ नएं बाज़ कहार है और डिवाइज़ करने वाला वह बहुत से बच्छे इसमें और इसमें इसमें कन्फीज हो जाते हैं छिसके बाद में और लग जाता है वो काम करने वाला जाता में तो यह रही हो जाएगा इसर्ट नाइन को डिवाइट करें यहांगी तो यह नहीं को यह नहीं हो सकते का डिवाइड नान में जाएगा पॉइंट में जाएगा ठीक है चबो किलिए रहा चलो नंबर ऑफ एलीमेंट्स इनसेट ए यह सेट ए है बताई इसमें कितने एलिमेंट भाई या फाई किसको इंडिकेट करता है एंपटी सेट को और एंपटी सेट में कितने होते हैं जीरो ह होते हैं क्या चमका अगर ये ऐसा होता तो इसका अंसर बन हो जाता सिर्फ कर लिए ऐसे होता ठीक है फाई तब वहाँ पर फाई एक एलिमेंट की तरह ट्रीट होता चलिए यह बड़ा प्यारा गोश्चन है क्यारे एंट्रसेक्शन एक्सकों मैं इसको देशी तरीके से बत होगा है चलिठाल तो पहले यूनियन भी बताओ क्या होगा एंट्वीए उनियन बीलोब यह और ब에 के सारे अलीमेंट फिर ए यूनियन में ऑर एंट्रसेक्शन किया और intersection of a a में क्या होगा one two three तो दो लोग intersection करके आंसर क्या रहा रहा one two three बोले तो set a तो इसका अंदर क्या हो जाएगा set a यह तो ऐसे case में तो अपनी तरफ से लेट कर लो क्योंकि बैसे काइदे में according to math यह सब गलत होते हैं अगर यह प्रूफ करने को आता तो यह एकदम गलत था यह तो हमने एक example लेके समझा दिया यह कोई हमारा एक जन्नल सॉलिशन नहीं है बट अब तो आपकी मौज है कोई प्रूफ नहीं करना तो में अपना खतम करके अब बढ़ा तक कुछ भी आपने लिया और जब सॉल्व किया नहीं इसको तो दोको वह आ गे मारे जो सेट अता क्या चम का पकी बात तृट में बढ़र यह दो लाईगा माइनस तरी आएगा मैनस तू आएगा माइनस में जीरो वन टू थीपल फाइव से कितने आर एकाउंट गोड़े रहा वंन टू थीफ फाइव सिक्स तेवन एट नाइन टेन एलेवन तो क्या जो अंसर एंफिया रहे है क्या यहां पर फाइब जो था वो इनकूद तो प्रेक्ट आप साइब क्या वात समझा रही है प्रदाइब सिंपल सिंपल नहीं है आएंगे धीर दिर थो तफ दिया यह चलिए देखे रविया कैसे अफ और नेचरल लंबर्स फोर एक्स प्लस नाइन लेस्ट फॉर में लिको मतलब पूर एक्स प्लस नाइन लेस्ट फिटी यह वैसे यह चैप्टर शिक्स का कुर्शन ने काईदे में देखा जाए क्योंकि इन एक्कुलिटी जागी बट तरफ जाएगा तो जब नाइन इस तरफ जाएगा तो कितना जाएगा यह 42 और एक्स ब्रावर से डिवाइड गादो कितना गटेन पॉइंट है ओ मैं गॉट्ट एक्स की जो वैली है वो 10.25 है मलत 10.25 से चोटी तो यह 10.25 से चोटी तो 10.24 भी है 9.8 भी है 9.77 यह लेकिन य क्या बोले है नैच्रल लंबर और दुनिया में तीन नमबर है ऐसे नैच्रल लंबर इंटी जरो हो लंबर यह कभी भी हमारे डेसीमल फॉर्म में नहीं होते हैं तो इसका जो आंसर आएगा वो बन की नैच्रल लंबर है तो बन से लेके 10 तक हो जाएगा मतला हमारा सी ओप् नूसमे करते हैं तो कहीं पर पПрस लिखा अनल इंडर लूंबर है लेकिन धर अगर नेगातिव रियर लंबर और वो क्या इन डिया है अगर यह शीमारे इंटीकेट करते लेकित करते लगां दिया तो समुड़ पायटिव इनृटीर मैंनस लगात दिया है तो इरैस्निल लंबर की बड़ी कन्फूजन तो आप फाइनल लेकर इर्रेशनल लंबर को टी से इंडिकेट कर देते हैं ठीक है यह बैसी बैसी बात जो आपको आनी चाहिए पक्की बात है चलिए अब यह तो फॉर्टीन ट्वेंटीवन ट्वेंटीएट अब यह कहने कि वह यह रोश्टर होगा दो सेवन बंजा सेवन सेवन टूजा कहां से स्टार्ट हो रहा है टू से तो बन तो हो नहीं सकता यह कहारे बन से स्टार्ट होगा यह तो होनी सकता और थरी कहारे विए टू से स्टार्ट हो रहा है तो पक्की बात है यह वाला होगा ठीक है चलो अब लोग एक सेट एक सेट भी है एक सेट यह बता इन तीनों का यूनिवर्सल सेट एक ऐसा सेट होता है जिसमें तीनों एलिमेंट तीनों सेट के एलिमेंट होने थे एक्ष्टा हो जाए तो भी चलेगा चलो तो दो को भाई यह तो ही नहीं सकता जीरो सेबं बन टू-3456 यहां पर सैबन है करें तो यह होगा यूनिवर्सल सेट क्या चमगा तो आज के लिए अगले सीरीज में बनाएंगे सीरीज चलाएं दबाग इनगे अ है